हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Vikasgahlyan, मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम आपके लिए जानकारी लेकर आए हैं Fmc Legend के बारे में जानकारी लेकर आए हैं। इसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे कि अगर हम इसको फसल के अंदर यूज करते हैं, जैसे कि हम गेहूं की फसल के बारे में बात करें तो इसके क्या फ़ायदे होते हैं और किस प्रकार से कार्य करता है और कौन-कौन सी फसल के अंदर आप इसको यूज में ले सकते हो और किस टेक्नोलॉजी पर ये काम करता है। तो बात करते हैं Fmc Legend के बारे में। देखिए जो Fmc Legend है इसके अंदर आपको 20% Organic Potash मिलता है और 1.5% आपको sulphur मिलता है। देखिए जिसके अंदर दो जो Organic Potash हैं वो एक पेटेंट फॉर्मुलेशन के अंदर में देखने को मिलता है, यानी जो एफएमसी के द्वारा वो पेटेंट है और ये काफ़ी कम मात्रा के कम मात्रा के अंदर आपकी फसल के अंदर अच्छा प्रभाव करता है। देखिए बात करते हैं किस प्रकार से काम करता है। देखिए इसके अंदर सर्जन टेक्नोलॉजी पाई जाती है जिसके द्वारा ये अपना काम करता है। सर्जन टेक्नोलॉजी के द्वारा ये पौधे के जो कलर है यानी रंग है, आकार है, जो उसके अंदर चमक है, उसका जो शेप है और टेस्ट है उसको बढ़ाने का काम करता है, यानी उन सभी चीज़ों को सुधारने का काम करता है, जिसके कारण आपके पौधे की यानी जो आपकी फसल की है उसकी प्रोडक्शन को प्रोडक्शन है वो बढ़ जाती है और आपकी प्रोडक्शन ज़्यादा होगी तो इनकम भी ज़्यादा होगी। यह पौधे के अंदर जीन्स के अंदर जाकर अपना काम करता है, जिसके कारण आपके जो Organic Potash है और sulphur है वो आपके पौधे के अंदर जो कलर है उनको बढ़ाता है, टेस्ट बढ़ाता है और उनके अंदर जो चमक है उनको बढ़ाने का काम करता है, जिसके कारण जब आपके दाने निकलते हैं तो दानों का भी दानों दानों के अंदर चमक देखने को मिलती है और साथ में ही आपकी जो रूट्स है, जो यानी मतलब जो जड़ें हैं उनका भी विकास करने का काम करता है। जो Fmc Legend का आप ये डिब्बा देख रहे हो इस प्रकार से आपको इसकी पैकिंग मिलती है। इसके अंदर आपको पाउच मिलती है चार चार ग्राम की, तो वो पाउच हैं जो जिसके कारण आप इसका स्प्रे कर सकते हो। एक डिब्बे के अंदर लगभग आपको चार दस पाउच आपको देखने को मिलते हैं। मैं अभी मेरे को प्रॉपर तरीके से ध्यान नहीं है, लगभग मेरे हिसाब से दस पाउच इसके अंदर आपको देखने को मिलते हैं। कंप्लीट तरह से मेरे को याद नहीं है। इसके अंदर जो sulphur की मात्रा है वो डेढ़ परसेंट पाई जाती है और बीस बीस परसेंट के अंदर Organic Potash पाया जाता है, जिसके अंदर जो ये दोनों माइक्रोन्यूट्रिएंट है वो अपनी आपके पौधे के अंदर देखिए जो पोटास है वो दानों का भराव करने का काम करता है और जो sulphur है वो पौधे के अंदर जो माइक्रोन्यूट्रिएंट है जो आपके पौधे के अंदर जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है और साथ में जो फसल है उसको उसकी उसके रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, जिसके कारण उसके अंदर जो बीमारी है वो कम देखने को मिलती है।
देखिए, जो ये आपके पौधे के अंदर एबायोटिक स्ट्रेस होता है उसको दूर करने का काम करता है और साथ में उसके जो शेप, साइज और साइन है और कलर है उनको भी अच्छा करने का काम करता है। उसके अंदर फ्लावरिंग और फ्रूटिंग को भी बेटर बनाने का काम करता है। देखिए, अब बात करते हैं इसे कौन कौन सी फसल के अंदर आप यूज में ले सकते हो। देखिए, आप इसे गेहूँ, चावल, मिर्च, टमाटर, आलू, बैंगन और मूंगफली जैसी फसलों के अंदर आप यूज में ले सकते हो। देखिए, जब हम इसका गेहूं के अंदर प्रयोग करते होते हैं, यू गेहूं में जब हम लास्ट पानी देते हैं, यानी जब उसके अंदर बालियाँ निकलनी शुरू हो जाती है, उस समय इसका स्प्रे करना चाहिए। उसमें स्प्रे करने के बाद में देखेंगे कि हम इसके अंदर बालियाँ भी, जो इसके अंदर organic potash है वो पौधे के अंदर जाकर जो कि उसकी बालियाँ निकलने की क्षमता है उसको पूरा उस पर असर डालता है, जिसके कारण आपके जो पौधे के अंदर जो बालियाँ हैं वो अच्छी तरह से निकलती है और साथ में उसके अंदर जो दाने हैं उनको भराव करने का काम करता है और उसके अंदर एक अलग उसके अंदर शेप और साइन साइन बढ़ाने का काम करता है, जिसके कारण कि पौधे की जो जो गेहूँ की प्रोडक्शन है वो ज़्यादा देखने को मिलती है। अब बात करते हैं इसे आपकी, आपको एक एकड़ के अंदर आपको कितना यूज करना चाहिए। देखिए, आप इसको, आपको एक एकड़ के अंदर आपको लगभग 40 ग्राम पर एकड़ के हिसाब से आपको यूज करना है। ग्राम पर एकड़ के हिसाब से आपको यूज करना है। और अन्य कोई जानकारी चाहिए तो हम कमेंट बॉक्स में तुमसे पूछ सकते हो। इसके साथ में आप किसी भी फंगिसाइड का प्रयोग में भी मिलाकर यूज कर यूज कर सकते हो। देखिए, अगर आप इसको गेहूं के अंदर प्रयोग में लेते लेते हैं तो पोटास है वो आपके गेहूं के अंदर वो दानों की क्षमता को बढ़ाता है और साथ में जो उसकी प्रोडक्शन है उसको बढ़ाने का काम करता है, जिसके कारण आपके बेटर दाने देखने को मिलते हैं और उनके अंदर एक अलग सी चमक आपको देखने को मिलती है। अन्य कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में तुमसे पूछ सकते हो। Thank you for watching.